हाई गाईज कजाला के जहां में सभी का इस्तक्वाल है आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मतन दो प्याजा मतन दो प्याजा बहुत जल्डी बन जाता है और खाने में टेस्टी और डिलीसिस भी होता है चलिए आज आपको बताते इसमें क्या-क्या पड़ेगा 500 ग्राम मतन लिया हुआ है चार मीटियम साइज के प्याज तलने के लिए कुछ खड़े मसाले तेल में डालने के लिए आदा चम्मद काली मेर्च एक बड़ी लाइची तीन छोटी लाइची दो तेज पत्ता एक लगडी का टुकड़ा जिसको सिल्मन कहते हैं एक चम्मद जी फिर आन्सुन का पेश्ट, एक चम्मद जदरक का पेश्ट, दो चम्मद धनिया पाउडर, एदा चम्मद मिर्ची, आप जिस कपते हैं इतनी अदिय चम्मद हल्डी, दो चम्मद गरम मसाला, लमक श्वादनसान, कटा हुआ धनिया, सौ ग्राम दरही, दो बड़े चम्मद तेल, सबसे पहले हमने कूकर को डाइस के उपर चड़ाया, अब इसमें जो तेल था, डाल दिया है, दो चमल, देखिए अब तेल गरम हो गया, इसमें हम तेज पत्ता डालते हैं, लकडी, बड़ी लाइची, यह सब मसाले, डाल देते हैं, सारे मसाले चिटखने लगे हैं, अब इसमें हम डालेंगे, प्याज, प्याज को अब खोड़ा सा सुनेरा होने तक लाल करेंगे, देखिए प्याज अब अलका अलका लाल होने लगा है, ज्यादा इसको लाल नहीं करना है, क्योंकि अब ज्यादा लाल करेंगे, तो मतन दो प्याजा, अच्छा खाने में नहीं ले गएगा, अब इसमें हम चिकन डाल ले हैं, सौरी मतन डाल ले हैं, अब लेशुन का पेश, नहीं देना है, अदरक का पेश, अब इन सब को अच्छे से सोटे कर लेना है अब ये मतन देखिए थोड़ा सा मुईने के आ गया है अब इसमें धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, खल्बी पाउडर, सारे मसाले डाल देना है नमक, आदा गरम मसाला डाल देंगे अब इसको चलाते रहना है एक चब मजिस में कस्तूरी, कस्मीरी लाल मिर्च डालनी है जिससे ये लाल मसाला हो जाए, देखने में खुट सूरत भी लगने लगता है अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि मतन खुद ही पानी छोड़ता है, ज्यादा पानी डालेंगे तो मतन ज्यादा गल जाएगा, लेखने में भी अच्छा नहीं लगेगा, और खाने में भी स्वाद नहीं आएगा हड़ी मिर्शी डाल देते हैं और अब इसमें लिट लगाकर दस मिनट के लिए रख देते हैं अब कुकर को खोल कर देखते हैं किस तरह से बना हुआ है मसाला भूईने लगा है, मतन ने तेल छोड़ दिया है, अब इसमें हम मगज के डीज डालेंगे, दस बारा काजू के, तो दो टुकडो में कल लिया है अब स्लो प्लेम में हम इसमें दही डालेंगे, ज्यादा तेज आंट में अगर दही डालते हैं तो दही फट जाती है अभी इसमें ग्लीट लगा कर पूकर को फिर रख देते हैं, पांच मिनट के लिए गोश जड़ा अच्छे से गल जाए अब पूकर को खोल कर देखते हैं किस तरह से बना हुआ है देखिए यह बनकर कयार हो गया है मटन में मसाला भी छोड़ दिया है और पेल भी छोड़ दिया है हमारा मतन भी गलकर तयार हो गया है देखिए छोड़ी भी अच्छे से जा रही है मतन में इसका मतलब है मतन गल गया है अब आपको जितना भी इसमें ग्रेवी रखना हो पानी थोड़ा डालना हो या ग्रेवी को ठीक रखना हो तो उसे इसाब से आप अपने रख सकते हैं यह मतन मेरा तयार हो गया है दो प्याजा अब इस पर धनिया डाल देते हैं और जो गर्ममसाला बचा के रखा था आप ऊपर से डाल देते हैं विपो ऊपर से गर्ममसाले की खुश्बू बहुत आती है अब मेरा ये दोप्याजा बनकर तयार हो गया है आप चाहे तो चपाती से खाएं या तंदूरी रोटी से खाएं या गार्लिक तर रोटी से खाएं ये खाने में बहुत टेश्टी होईगा आपको ये मेरे रेटीस पसंद आई हो तो लाइक करिए मेरे चैनल को करिए बेल आइकन को दबा कर नहीं नहीं वीडियो देखिए आप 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 आप